नमस्कार। फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स FATF ने अपनी रिपोर्ट जारी की है, जिसमें कहा गया है कि पाकिस्तान ग्रे लिस्ट में बना रहेगा। चलिए समझते हैं FATF और पाकिस्तान पर इसकी ग्रे लिस्ट जैसी बड़ी कार्रवाई के बारे में। सबसे पहले ये FATF क्या है? फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स FATF एक इंटर गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ नवासी में हुई थी। इसका हेडक्वार्टर फ्रांस के पेरिस में है। ये संस्था दुनिया भर में आतंकी संगठनों की फंडिंग यानी आर्थिक मदद करने वाले देशों पर नजर रखती है। जो देश आतंकियों की मदद करते हैं उनको ग्रे लिस्ट या ब्लैक लिस्ट में डाल दिया जाता है। साल में तीन बार इसकी मीटिंग होती है। FATF ने दुनिया भर में टेरर फाइनेंसिंग और मनी लॉन्ड्रिंग के खिलाफ कुछ स्टैंडर्ड्स और नियम बनाए हुए हैं। FATF में कितने मेंबर्स हैं? दरअसल FATF में उनतालीस सदस्य होते हैं। वर्तमान में इसमें सैंतीस देश और दो रीजनल ऑर्गेनाइजेशन है। अब समझते हैं कि ये ग्रे लिस्ट क्या होती है। ग्रे लिस्ट में उन देशों को शामिल किया जाता है जिन पर टेरर फंडिंग और मनी लॉन्ड्रिंग के सुरक्षित ठिकाने होने का आरोप होता है। ये एक तरह की चेतावनी होती है कि आपको ब्लैक लिस्ट में डाला जा सकता है। ग्रे लिस्ट में नाम आने पर किसी देश को IMF, वर्ल्ड बैंक जैसे संस्थानों से पैसे लेने, लोन लेने और इंटरनेशनल बिजनेस में दिक्कत आती है। अब समझते हैं कि ये ब्लैक लिस्ट क्या होती है। टेरर फंडिंग और मनी लॉन्ड्रिंग को लेकर कॉपरेट ना करने वाले देशों को ब्लैक लिस्ट कर दिया जाता है। इन देशों को नॉन कोऑपरेटिव कंट्रीज और टेरिटरीज NCCTs कहा जाता है। इस लिस्ट में होने का मतलब है कि वो देश टेरर फंडिंग और मनी लॉन्ड्रिंग को सपोर्ट कर रहा है। और चूंकि ये ब्लैक लिस्ट है तो कोई भी देश अगर ब्लैक लिस्ट में जाता है तो उसे IMF, वर्ल्ड बैंक जैसे संस्थानों से लोन नहीं मिल पाता है। दरअसल ऐसा पहली बार नहीं है कि पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में डाला गया है। 2018 में FATF ने पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में डाला था और 27 पॉइंट का एक्शन प्लान देते हुए एक साल का समय दिया था। पाकिस्तान ने इन पर भी अमल नहीं किया था। अक्टूबर 2020 की जब बैठक हुई थी तब पाकिस्तान 6 मापदंडों को पूरा नहीं कर सका था। FATF की बैठक ने उसे फरवरी 2021 तक का समय दिया था और ग्रे लिस्ट में बरकरार रखा था। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। धन्यवाद।